अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको चाँद ग्रहण के असरात के बारे में बताऊंगी। ये चाँद ग्रहण 8 नवंबर को बुर्ज सौर में 16 दर्जे पर लगेगा। इसलिए अगर आपके पास 16 दर्जे के लगभग कोई जगह है, सौर, स्कॉर्पियो, लियो या एक्वेरियस के लिए इस चाँद ग्रहण के ज़्यादा असर रसूख में रहेंगे। तवक्को करें कि छः माह तक आने वाले हफ्तों और महीनों में आपकी ज़िंदगी में इससे ज़्यादा या ज़्यादा शदीद, ज़्यादा ताकतवर वाक़यात रूनुमा होंगे। चाँद ग्रहण क्या है? चाँद ग्रहण एक बहुत ही शदीद और ताकतवर पूरा चाँद है। ये आम तौर पर चाँद से पाँच गुना ज़्यादा मज़बूत होता है। इसलिए चाँद ग्रहण के मौसम के दौरान हम हुकूमत की तरफ़ से बहुत सी ख़बरें और तब्दीलियाँ देखते हैं। आम तौर पर वाक़यात और हालात हमारी ज़ाती ज़िंदगी या अक्सर औक़ात हमें इस दौरान ज़िंदगी के अहम फ़ैसले करने पड़ते हैं। इसलिए इस बार ख़ास तौर पर चूँकि हमें इस चाँद ग्रहण के इर्द गिर्द होने वाली बहुत सी शदीद तवानाइयाँ मिलेंगी, जो कुछ दिन पहले ही फ़आल हो जाएँगी। चाँद इस वक्त सौर में है। हकीकत में वाकई अच्छी खबर है, क्योंकि चाँद लोगों और मजमूई तौर पर माशरे की नुमाइंदगी करता है। ये खुशखबरी की अलामत है, क्योंकि चाँद सौर में खुश है। चाँद बुलंद है और चाँद आरामदेह है। सौर एक मुकर्ररा निशानी है, इसलिए इस चाँद ग्रहण का असर कुछ देर तक रहने का इम्कान है। इसलिए चाँद बुर्ज में एक बहुत ही मुस्बत मकाम पर है, जहाँ ये खुश और आरामदेह महसूस करता है। हमें उम्मीद मिलती है, इससे हमें रोशनी का इख्तिताम देखने में मदद मिलती है। इसलिए इस चाँद ग्रहण के आसपास कोई नया ऐलान हो सकता है। कुछ ज़वाबित या कवानीन में तब्दीलियाँ हो सकती हैं, लेकिन यहाँ चाँद का सौर की अलामत में इतना आरामदेह होने की वजह से हम तवील मुद्दत में देख सकते हैं कि ज़िंदगी कुछ अच्छी पेश करेगी। हमारे लिए इज्तिमाई और इनफरादी तौर पर मवाक़े आएँगे। इस चाँद ग्रहण के चार्ट्स को देखें।
Libras.
लिबराज ये मुकम्मल चांद ग्रहण है, ये आपके आठों घर में हो रहा है, जो किसी भी तब्दीली से मुतालिक है, कोई भी चीज़ जो गहरी है यहाँ आठवीं घर में, आप दूसरों के साथ गहरी सतह पर जुड़ना चाहते हैं, आप देखेंगे ये बहुत गहरा ताल्लुक है, इसलिए चांद ग्रहण आपको इशारा दे सकता है कि आपको किसी दूसरे के साथ गहरी सतह पर जुड़ने की वजह से मुंतकिल कर दे, इसलिए आप इस वक्त जहन से बीमार हैं। अब इसका बहुत ज़्यादा ताल्लुक मालियात से है। यहाँ स्कॉर्पियो बुर्ज पर होने वाले ये ग्रहण आपके लिए मालियाती शोबे में बहुत सी तब्दीलियाँ लाए हैं। बहुत से लेबर्स के लिए करियर की तब्दीली, नई नौकरी, आमदनी का नया जरिया, नई सरमायाकारी, विरासत यहाँ ही है। एक्टिवेशन के साथ अब यहाँ इसका तसलसल है, क्योंकि 30 अप्रैल को टॉरस में चांद ग्रहण हुआ था, फिर हमने पिछले साल नवंबर में स्कॉर्पियो में चांद ग्रहण देखा था। हमने ये ग्रहण स्कॉर्पियो के महवर पर शुरू होती देखा था। पिछले साल वहां आपके माली मामलात में बहुत कुछ हो रहा था, लिहाजा ये चांद ग्रहण मालियाती मामले को अपने अंजाम तक पहुंचा सकता है, लेकिन यहाँ टॉरस के साथ भी इसलिए कुछ लेबर्स के लिए विरासत से मुतालिक हो सकता है, ये सरमायाकारी से मुतालिक हो सकता है। अब जहन में रखिए, ज़ोहरा इस वक्त सख्त है, इसलिए यकीनी बनाए कि आप अपने बैंक स्टेटमेंट्स को चेक करते हैं, आप अपना क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट चेक करते हैं। इस बात को यकीनी बनाएं कि आपको वो तमाम रकम मिल जाए जिसकी आप तवक्को कर रहे हैं, क्योंकि इसमें कुछ ताख़ीर भी हो सकती है, इसलिए इसे जहन में रखिए। किसी भी स्कीमर्स के साथ साथ उन लोगों का भी ख्याल रखें जो आपको कोई चीज़ ख़रीदने पर आमादा करना चाहते हैं, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है। अब आठवां घर रहन सहन की मंजूरी से मुतालिक हो सकता है, लिहाजा अगर आप रहन सहन के लिए दरख्वास्त देते हैं तो आप इस चांद ग्रहण के साथ अब कुछ खबरें भी मौसूल होंगी, या शायद कुछ स्कीमों, सरकारी स्कीमों से मुतालिक कुछ खबरें हैं, और अगर आपने हाल ही में दरख्वास्त दी है तो आपको अपनी दरख्वास्त के हवाले से कुछ खबरें भी सुनने को मिल सकती हैं, चाहे वो मंजूर है या नहीं, और हैरान कुन होने का इम्कान है। इसलिए यहाँ चांद ज़ोहरा आपके हाकिम सूरज और अतारत की मुखालफत करेगा, इसलिए इस बात को जहन में रखते हुए आपको इस वक्त के इर्द गिर्द कोई अहम फैसला भी करना पड़ सकता है। लेकिन आप जिस्मानी शक्ल के बारे में दूसरों पर जो तास्सुर डालते हैं इसके बारे में ज़्यादा आगाही है, लिहाजा जहन में रखिए कि पाँच और ग्यारह तारीख के दरमियान कोई भी खूबसूरती का इलाज करवाना मुनासिब नहीं है, क्योंकि चांद ग्रहण के दौरान हम जो कुछ भी करते हैं, ख़ास तौर पर कोई भी।
ब्यूटी ट्रीटमेंट की किस्म हता कि किसी सर्जरी में खून बहने, खराशों में इजाफे का इम्कान होता है, ये इस इलाज से अदम इत्मीनान हो सकता है। इसलिए अगर ये बाल कटवाने का है तो आप मुतमईन नहीं होंगे। हो सकता है आपके बाल बहुत छोटे काटे जाएं, इसलिए बेहतर है कि किसी भी ब्यूटी ट्रीटमेंट या बाल कटवाने में ताख़ीर की जाए। हालांकि आपको वाकई ऐसा लगता है कि आप अपने बालों में, अपनी ज़ाहिरी शक्ल में या आपके लिबास के अंदाज में कुछ तब्दीली करना चाहते हैं। अब चांद आपके करियर की ज़िंदगी पर भी हुक्मरानी करता है, इसलिए चांद ग्रह के साथ आने वाली तब्दीलियां करियर में होने वाली तब्दीलियों, करियर की तरक्की, प्रमोशंस, बोनस के नतीजे में हो सकती हैं, क्योंकि ये भी आठवीं घर से जुड़े हुए हैं। जो रकम आपकी माहाना या हफ्तावार आमदनी से मुख्तलिफ ज़राए से आती है, इस पर मुनहसर है कि आप उसे कितनी बार हासिल करते हैं। अब अतार्द आपके ग्यारह और घर पर हुक्मरानी करता है, इसलिए यहाँ रूहानी ज़िंदगी की शिफायाबी पर भी जोर दिया गया है। दिमागी सेहत के साथ साथ आराम के लिए वक्त निकालें, अपनी तवानाइयाँ दोबारा चार्ज करें। आपको उसकी ज़रूरत पड़ सकती है क्योंकि तवानाइयाँ गहरी होती हैं और बहुत जल्द आपकी ज़िंदगी में कुछ तब्दीली आने वाली है। और ये यकीनी तौर पर यहाँ नुमायाँ है क्योंकि ज़ोहरा यूरेनस की मुखालफत से मुतासिर होगा, लेकिन अगले साल मुश्तरी लिब्रा की मुखालफत करेगा और अगले साल लिब्रा में पहला चांद ग्रहण होगा, तो ये ग्रहण आठवीं घर में होगा। तो ये आपकी आने वाली ज़िंदगी की तब्दीली के बारे में है और आपको अच्छी तरह मालूम होगा कि ये क्या हो सकता है क्योंकि ये आपके हालात पर मुनहसिर है, आपकी मौजूदा ज़िंदगी की सूरत हाल और मंजरनामे पर मुनहसिर है। बहुत बहुत शुक्रिया। स्कॉर्पियो अकरब बुर्ज। स्कॉर्पियस, ये चांद ग्रहण टॉरस में है। चूँकि यह मुकम्मल चांद ग्रहण है, इसलिए यह आपकी ज़िंदगी में होने वाली बड़ी तब्दीलियों और ज़िंदगी के अहम वाक़यात की निशानदेही करता है, लेकिन यह ख़ास तौर पर एक दूसरे के रिश्ते को मुतासिर करता है, इसलिए यहाँ आपकी तवज्जो दूसरों से हट जाती है क्योंकि सूरज ग्रहण होता है। आपकी जिस्मानी शक्ल के बारे में, दूसरों पर आपके तासुरात के बारे में, आपके करियर के बारे में, आपके ज़िंदगी के मकासद के बारे में, ज़िंदगी की सम्त के बारे में, इन तमाम शुबों को भी मुतासिर करता है। ताहम ज़्यादा मजबूत असर और रसूख चांद पर मौजूद है और ये आपके सातवें घर में है, इसलिए यहाँ कारोबारी शराकतदारी, मोहब्बत की शादी के रिश्ते, अब ये आपके ज़ाती ताल्लुकात के एक बाब के ख़त्म होने के बारे में है। आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ रिश्ते ख़त्म हो सकते हैं। इस रिश्ते की तारीख पर मुनहसिर है, लेकिन अगर रिश्ता सेहतमंद नहीं रहा और इस दौरान जिदोजहद हुई है, तो आप इस अहम कदम को आगे बढ़ाने और इसे ख़त्म करने का फ़ैसला कर सकते हैं। चूँकि यूरेनस आपके सातवें घर के हाकिम ज़ोहरा की मुखालफत करेगा, इसलिए आप अचानक अहम फैसला कर सकते हैं जिससे आपके ज़ाती ताल्लुकात मुतासिर होंगे।
आपका अहम आर्डर आपको किसी ऐसे ख्याल से हैरान कर सकता है जो आपकी ज़िंदगी को मुतासिर करेगा, जो आपकी घरेलू ज़िंदगी को मुतासिर करेगा। फैसला कर सकते हैं कि नकल मकानी करना चाहते हैं, मुंतकिल होना चाहते हैं। आपको यह ख्याल और उसके नतीजे में ये आपकी ज़िंदगी को आगे बढ़ने पर असर अंदाज करेगा। अब तो चांद ग्रहण जारी रहेगा और सूरज ग्रहण जो 25 अक्टूबर को स्कॉर्पियो में था, इम्कान है कि कहानी अभी सामने आ रही है, लिहाजा ये चांद ग्रहण कहानी का तसलसल है, इसलिए आपके साथी को भी तब्दीली की शदीद ज़रूरत हो सकती है। ज़िंदगी में, अपने कैरियर में, आपके साथ एक मुख्तलिफ जगह, मुख्तलिफ शहर, किसी दूसरे मुल्क में मुंतकिल होने के लिए। मिसाल के तौर पर आपके हालात के मुताबिक ऐसा हो सकता है। अब ये यूरेनस भी सूरज, अतार्द और ज़ोहरा का मुकाबला करेगा। यहाँ की बहुत सी तवानाइयाँ आपको नए सिरे से तरतीब देने, अपने बारे में सीखने की तरफ हैं। यूरेनस आपके करियर में, आपकी बैरूनी दुनिया में नए ख्यालात, करियर की तब्दीली, करियर की समत में तब्दीली पर मामला होगा। आ शायद अगर इसका ताल्लुक करियर की तब्दीली से नहीं है, फिर शायद आपकी तंजीम में तब्दीली आ जाए। अब चांद आपके नौ घर पर राज कर रहा है, इसलिए आइंदा चंद महीनों में शायद गैर मुल्की सफ़र भी हो सकता है, लेकिन साथ ही वक्त आपकी ज़िंदगी की समत में तब्दीली, आपके करियर के पहलुओं को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। ये भी मुमकिन है आप जो भी तब्दीलियां करते हैं वो आपके करियर से मुंसलिक हैं। जहन में रखिए कि मुश्तरी इसके बाद एरीज में चला जाएगा। 21 दिसंबर को अपने काम मुलाजमत के शुबों में ज़्यादा किस्मत मिलेगी और आपके मसरूफ़ होने और मवाक़े होने का इम्कान है, इसलिए दानिशमंदाना फ़ैसले करें और अपनी ज़िंदगी में किसी भी अहम किसी भी अहम चीज़ को नाफिज करने से पहले, ख़ास तौर पर चांद ग्रहण के बाद से इसके फ़वाइद और नुकसानात को देखें। इस किस्म की सख्त तब्दीलियाँ करने के लिए वाकई यह अच्छा वक्त नहीं है। बेहतर है कि उनमें ताख़ीर करें और चांद ग्रहण ख़त्म होने के बाद करें ताकि आप गहराई से सोच सकें। अब जहन में रखें कि आपका शरीक हुक्मरान मरीख पीछे हट रहा है, इसलिए आपको बाज़ औक़ात मुहर्रिक की कमी, आर्जी उलझन, आसमत की कमी का सामना करना पड़ सकता है। इसे आसान रखें और लचकदार रहें, क्योंकि पांचवीं घर से शुरू जब ज़ोहरा यूरेनस की मुखालफत करेगा और फिर मुरब्बा और फिर चांद ग्रहण आएगा और सूरज और ज़ोहल का मुरब्बा ग्यारह तारीख को होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि तवानाइयाँ बेतरतीब हैं और आमतौर पर सब कुछ बहुत तेज़ी से हो जाएगा, इसलिए आपको मुआफ़िक, लचकदार और नए मवाक़े के लिए खुला होना चाहिए कि आपके मंसूबे बदल सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।